हेलो दोस्तों, मैं अरुण जायसवाल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel wireless IQ classes में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि मैं आपको SD YADAV MATH का पूरा सोल्यूशन करा रहा हूं। SD YADAV MATH जो है, जो आपकी मैथ की बुक आती है SD YADAV, इसका मैं पूरा सोल्यूशन करा रहा हूँ। पहला टॉपिक है परसेंटेज। अगर आप, मैं सच बता रहा हूँ, अगर आप जो पढ़ते हैं कि कोई वीडियो बनाता है परसेंटेज के टॉप दस क्वेश्चन, टॉप बीस क्वेश्चन, मैं उस पर विश्वास नहीं कर-, करता हूँ। अगर मैं सच बता रहा हूँ, मैं अपनी बात, अगर आप एक बुक सही से लगा लेंगे तो वो आपके लिए बेटर होगा। नहीं मानते हैं तो एक बस आप एक बार ट्राई कर लीजिए, मेरी एक बात मान के बस आप एक बुक लगाइए। जो मैं ये नहीं कहता हूँ आप SD YADAV ही लगाइए, लेकिन ये SD YADAV आपका बेस सबसे मजबूत करने वाली बुक है। तो अगर आप मेरी एक बात मान लें कि आपको केवल एक बुक अगर आप एक बार लगा लेंगे सही से, मैं गारंटी लेता हूँ एक क्वेश्चन नहीं बाहर होगा मैथ का। लेकिन एक बुक एक बार लगाइए, मतलब एक बार नहीं ज़्यादा बार लगाइए, लेकिन एक बुक को पूरी सॉल्व करिए, वो आपके लिए बेस्ट होगा। ना कि आप हर यूट्यूब पे टॉप बीस क्वेश्चन, टॉप तीस क्वेश्चन, उससे आपका ब-, भला कुछ भी नहीं होगा। आप एक बुक एक बार लगाइए, विश्वास करिए मेरे ऊपर, नहीं तो मानते हैं, नहीं तो आप बस एक बार ये वीडियो देखिए, अगर पूरी बुक लगा लेते हैं तो आपको खुद पता लग जाएगा कि मैं सही था या गलत। तो दोस्तों, अगर आपको इसी तरह की वीडियो चाहिए तो आप मेरे YouTube channel wireless IQ classes को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन ऊपर मिलते रहें। इस क्लास की पीडीएफ आपको मेरे Telegram channel wireless IQ classes पे आपको मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको रीजनिंग का किरण की जो बुक आती है सत्तानवे सौ क्वेश्चन की, उसका सोल्यूशन देखना है तो वो भी आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, उसका भी मैंने सोल्यूशन करा रहा हूँ। फिर यही बात आ गई कि इस पे भी आप बस एक बुक उठाइए, वो पूरी बुक लगाइए, ना कि रीजनिंग के top thirty question, top fifty question, वो आपके लिए बेकार है। बस आप एक बुक लगाइए, इसमें हर टॉपिक में छः सौ क्वेश्चन है। मैं दावा करता हूँ छः सौ क्वेश्चन इतने होते हैं कि कोई बात ही नहीं, सारे प्रीवियस ईयर पेपर हैं एसएससी द्वारा। तो आप ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट बुक है, बस आप एक बार लगाइए, पूरी बुक लगाइए तो आपको सारा पैटर्न पता लग जाएगा। ये देखिए आपकी SD YADAV MATH की बुक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। एक सौ तीस नंबर क्वेश्चन हो गए थे, आज आपसे एक सौ इकतीस नंबर क्वेश्चन है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। बोला गया कि बिजली के बिलों का अगर नियत समय के भीतर भुगतान कर दिया जाए तो पंद्रह परसेंट की छूट मिलती है। तदनुसार अगर एक व्यक्ति को नियत समय के भीतर भुगतान करने पर चौवन रुपये की छूट मिलती है तो बिजली का बिल कितना था। देखिए, अगर कहा कि चौवन रुपये की छूट मिल रही है, पहले देखिए परसेंटेज में कितना है, पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत जो है वो आपका बोला है कि चौवन के बराबर है, यही तो बोला है ना, पंद्रह परसेंट की छूट है और बोला है कि चौवन रुपए के बराबर है। तो आपको इसको हंड्रेड परसेंट करना है, तभी हंड्रेड परसेंट ही तो अपने आप का जो हंड्रेड परसेंट वही तो पूरा टोटल होता है। तो आप नहीं तो इसको सौ बना लीजिए, नहीं तो एक की वैल्यू निकाल लीजिए। तो एक की वैल्यू निकाल लीजिए, ज़्यादा आसान पड़ेगा। एक की वैल्यू निकालने के लिए आप चौवन बटे पंद्रह ये परसेंटेज हटाएंगे तो ऊपर सौ का मल्टीप्लाई करा दीजिए, पूरा हो जाएगा। काट लीजिए, पाँच तीन पंद्रह, ये आ गया बीस, तीन से काटिए कितना आएगा एक, अट्ठारह, अट्ठारह दूनी छत्तीस, ये आपका तीन सौ साठ। राइट आंसर देखिए वन। कितना इजी क्वेश्चन था, आप आसानी से देखिए S S C F C I दो हज़ार बारह में आया था, आप इसको कर सकते हैं। तो आप बस एक बुक लगाइए, मैं दावा करता हूँ एक क्वेश्चन नहीं बाहर होगा। मेरी बात एक बार आप मान के आजमा सकते हैं अगर आप अपना भाई मानते हैं तो। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सौ बत्तीस नंबर क्वेश्चन है। एक कक्षा के बहत्तर परसेंट छात्रों ने जीव विज्ञान लिया है, चौवालीस परसेंट छात्रों ने गणित लिया है। यदि प्रत्येक छात्र ने जीव विज्ञान तथा गणित लिया और चालीस ने दोनों लिया है तो कक्षा कुल संख्या बताइए छात्रों की। तो देखिए इसको मैंने वेन डायग्राम से करना आपको सिखाया था। तो आप सबसे पहले गोला बनाए करिए, वेन डायग्राम आपको पता है, रीजनिंग का भी टॉपिक होता है वेन डायग्राम। तो ठीक देखिए बहत्तर परसेंट छात्रों ने जीव विज्ञान लिया है। तो जब बोला है अगर केवल जीव विज्ञान बोलता तो आप बीच में लिखते यहाँ पर, और लेकिन इसमें बहत्तर परसेंट टोटल बोला है तो बहत्तर परसेंट, ये देखिए बहत्तर परसेंट ऊपर लिखा करिए, क्या लिया जीव विज्ञान मतलब कि बायो, तो आप तो शॉर्टकट लिखा करिए। चौवालीस प्रतिशत लोगों ने मैथ लिया है तो चौवालीस परसेंट ये एम का बॉक्स हो गया। फिर बोला है कि प्रत्येक छात्र कुछ ना कुछ लेते ज़रूर है, मतलब कोई एक्स्ट्रा नहीं है। तो ठीक है, आप इनको पहले ऐड कर लीजिए, आपको बीच में नहीं दिया है क्या होगा परसेंटेज, तो आप पहले इन दोनों को ऐड कर लीजिए, कितना हो गया चार दो छः सात चार ग्यारह, एक सौ सोलह। लेकिन होता कितना है परसेंटेज में, आप हंड्रेड परसेंट टोटल होता है। तो देखिए यह सोलह प्रतिशत ज़्यादा निकल आया है, तो इसका मतलब क्या होगा, वो बीच वाला कॉमन पावर पोर्शन होगा ना। तो देखिए जोड़ा है तो एक सौ सोलह आ गया, होता आपका हंड्रेड परसेंट है, तो इसका मतलब कि ये आपका सोलह एक्स्ट्रा है वो बीच में होगा। तो ठीक, ये सोलह आपका बीच में लिख दीजिए, ये आप से आप ऐसे निकाल सकते हैं, समझ गए ना मेरी बात आप। तो ठीक है, इसमें बोला क्या है, चालीस छात्र जो हैं वो दोनों पढ़ते हैं। तो ठीक है, आप इसको निकालने से कोई मतलब नहीं है। अगर यहाँ पे पूछ लेता लास्ट में कि केवल बायो बायो कितने लोगों ने लिया है, तो ठीक आप बहत्तर में सोलह घटा देते हैं, वो आपका यहाँ पे आता, आप उसका निकालते तो बायो की संख्या, लेकिन कोई बात नहीं, उसमें बायो पूछा नहीं, टोटल पूछा है। तो ठीक देखिए सोलह मेरे हिसाब से सोलह है ना बीच में, और उनके हिसाब से कितना है, उनके हिसाब से भैया चालीस है। तो ठीक है, आपको हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है तो ठीक एक की वैल्यू निकालेंगे तो ये नीचे सोलह आ जाएगा, हंड्रेड की वैल्यू निकालना है ये सौ से ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये काटिए चार से, ये काटिए दस बार, फिर चार से काटिए, ये आ जाएगा आपका ढाई सौ। देखिए सबसे इजी तरीका मैंने बताया वेन डायग्राम से सबसे आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं इसको। फिर 133 नंबर क्वेश्चन है, एक कंपनी के पास 80 इंजीनियर हैं, यदि वहाँ इंजीनियर की संख्या कुल कामगार की संख्या की 40 परसेंट है तो ठीक कुल कामगार हमको नहीं पता है, कुल कामगार मतलब कि इंजीनियर कुल टोटल जो है वो टोटल टोटल का बोला है, जो बोले तुरंत लिख दीजिए, टोटल का 40 प्रतिशत जो है वो इंजीनियर हैं, यही तो वो लैंग्वेज बोला है ना, तो ये इसी तरह करना है आपको। तो ये चालीस से काट दे, चालीस दूना अस्सी, टोटल की वैल्यू कितनी आ जाएगी? टू हंड्रेड। ये आपके ऑप्शन कट गए थे तो आपका टू हंड्रेड एक का राइट आंसर होगा, वो टोटल की वैल्यू निकाल देगा। तो ठीक एक सौ तैंतीस नंबर आपको आसानी से आ गया, बहुत इजी क्वेश्चन था ये भी। फिर अगला क्वेश्चन है, एक टीम ने चालीस खेल खेले, उसने चौबीस जीते हैं, तदनुसार जीते गए खेलों का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो ठीक चलिए बताते हैं, आप कहेंगे इसको थोड़ा समय दिया करिए सॉल्व करने के लिए, तो मैं बता दूं कि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है अपलोड करने में, तो बहुत प्रॉब्लम होती है, तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मैं जल्द से जल्द आपको लाइव भी आके पढ़ा सकूं, सारे कंसेप्ट क्लियर कर सकूं। मैं आपको ऐसी मैथ पढ़ा दूंगा कि आपसे मैं ज़्यादा बड़ी बात नहीं करूंगा, लेकिन एक क्वेश्चन ज़्यादा भी बाहर नहीं होगा। चाहे आप यूपी पुलिस दें या ऑल स्टेट पुलिस दें या रेलवे दें, एनटीपीसी दें, आप मेरे नोट्स से मैच करा लीजिए, आपको हर क्वेश्चन पेपर में मिलेगा। तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मैं आपको लाइव भी आके पढ़ाऊँगा। तो ठीक देखिए चौबीस जीते हैं, तो ठीक मैंने आपको बताया था कि जब परसेंटेज निकालेंगे, जैसे आप जैसे आपके मान लिया इंटर में हैं, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ एग्जांपल, इंटर में जैसे आपके नंबर आते हैं साढ़े चार सौ नंबर, ठीक है ना, पूर्णांक आपका होता है पाँच सौ का, वो तो आपको पता होगा। तो आप इसी यही तरह तो करते हैं ना, और परसेंटेज लगाने के लिए आप सौ का मल्टीप्लाई करते हैं, ये आपका आता है परसेंटेज। अगर आपके इंटर के नंबर इस तरह हैं तो आप इस तरह निकाल सकते हैं। जैसे आप छोटे होंगे तो आपके स्कूल में नंबर देते हैं, क्या क्या कहते हैं कि आप अगर दस का पूर्णांक होता है तो छः नंबर मिलते हैं, तो छः बटे दस ही तो लिखते हो ना, दोस्तों लोग ऐसे लिख देते हैं नंबर, ये आपके नंबर हैं, मतलब टोटल नीचे आता है, ऊपर क्या आता है जितने आपके नंबर मिलते हैं। तो इसी तरह ये भी क्वेश्चन है कि बोला है कि चौबीस मैच जीत लिए हैं, चौबीस जीत लिए हैं, टोटल मैच कितने हुए थे चालीस, ठीक है। परसेंटेज के लिए आप हंड्रेड का मल्टीप्लाई करा दीजिए, काट दीजिए, चार से काटिए दस, चार छंग चौबीस, एक जीरो से एक जीरो, कितना आ गया आपका सिक्सटी परसेंट आपकी पासिंग आ गई कि इतने इतने मैच उसने पास परसेंटेज हुए हैं उसके।
फिर अगला क्वेश्चन है 135 नंबर क्वेश्चन है। देखिए बोला है कि रानी का भार मीना के भार का 25 प्रतिशत है। देखिए मैं इसको सबसे इजी से बता रहा हूँ। आप सबसे पहले इस रेशियो मेथड से किया करिए, सबसे इजी पड़ता है, नहीं एक्स मानेंगे वो लंबा जाएगा सौ मान के। देखिए आप सबसे पहले इनका नाम लिख दिया कि ये रानी है, ये आपकी मीना है। उसने बोला कि मीना का 25 प्रतिशत है, तो देखिए 25 परसेंट कब होगा, मैंने माना मीना 100 है तो इसका ये 25 प्रतिशत है। ये तो आप निकाल ही लेंगे, अगर आप ये नहीं निकाल पा रहे हैं तो बहुत दिक्कत की बात है, आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। तो ठीक है, 25 परसेंट है तो आप इसको छोटा कर लीजिए, 25 से कम 25, 25 चौको सौ, एक अनुपात चार आ गया रानी और मीना का। फिर नेक्स्ट बात बोली है कि और तारा का, मतलब रानी और तारा का, और का और जब आ जाए, ये रीजनिंग का वर्ड होता है, और हमेशा पहले वाले शब्द के लिए उपयोग होता है, समझ गए ना। और जो आएगा तो जो पीछे वाले शब्द के लिए उपयोग होता है। मैंने आपका रीजनिंग का पार्ट भी बता दिया। तो ठीक, देखिए रानी और तारा, तो आर और टी, तारा के भार का चालीस प्रतिशत है तो ये मान लिया सौ है, इसका चालीस प्रतिशत है, तो ये चालीस लिख दीजिए, काट लीजिए, चालीस बीस से काटिए, बीस दूना चालीस, बीस पंचे सौ, दो अनुपात पाँच आ गया ना। ठीक, बस आपको एक चीज़ देखना है कि इन दोनों में कॉमन क्या है। देखिए आर यहाँ पे रानी, आर यहाँ पे है रानी। आप ये बताइए, एक आदमी है, अगर एक आदमी है उसके पास पाँच रुपए हैं तो वही आदमी है तो उसके पास भी पाँच रुपए होंगे, लेकिन इसमें नाइंसाफ़ी कर दिया है। इसमें बोला है कि वह एक है और इसमें बोल दिया कि दो है। नहीं भाई साहब, जब इंसान एक है तो उसका नंबर भी एक होना चाहिए। तो ठीक है भाई साहब, तो ठीक है, तो आप इसको दो बना लीजिए। दो बनाने के लिए आप क्या करोगे, इसमें आप दो का मल्टीप्लाई करा दीजिए ऐसे, और आप इसमें एक का मल्टीप्लाई करा दीजिए, तो बात बराबरी है। तो ठीक है, आप दो का मल्टीप्लाई कराएंगे, दो रेशियो चार दूनी आठ, आठ आ गया, जब काटेंगे तो वही आ जाएगा। ठीक, फिर इधर कितना बचेगा, टू रेशियो फाइव। तो ठीक, अब आपके रेशियो आ गए। रेशियो क्या आ गया है, इधर देखिए आर एम टी, आर मतलब रानी, एम मतलब मीना, टी मतलब कि तारा। तो ठीक है, ये आर का आ गया मान दो, दो आ गया ना आर का मान। फिर एम का मान कितना आ गया, आठ, आठ है। फिर टी का मान कितना है, पाँच, ये देखिए पाँच। तो ठीक, पूछा क्या आंसर, तदनुसार तारा के भार का कितना प्रतिशत मीना के भार के बराबर है। तारा के भार का, अगर आपको ये समझ में ना आए, ये लाइन जो लाइन ये बहुत लोगों को समझ में नहीं आती, तो आप जो बोला करिए उसको लिखा करिए। देखिए तारा के भार का, तारा का भार कितना है, पाँच, तारा के भार का कितना प्रतिशत हमको नहीं पता है, तो आप डायरेक्ट लिखा करिए एक्स प्रतिशत।
मीना के भार के बराबर है तो आठ है, ठीक ना। सबसे इजी होता है ये लाइन आपको समझाना, तो आप जो बोला करें बस वही लिखा करें। बस देखिए अब काट लीजिए, पाँच से काटेंगे ये बीस, बीस से काटेंगे ये मतलब बीस से आठ से गुणा होगा कितना आ जाएगा, एक सौ साठ प्रतिशत है। ये देखिए आपका ऑप्शन नंबर ए आसानी से बताया, ये आपका अच्छा क्वेश्चन है। देखिए S S C C A P F S I में आया हुआ क्वेश्चन है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एक सौ छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, यदि ए का तीस प्रतिशत बी के चालीस प्रतिशत में जोड़ दिया जाए, परसेंटेज की एक ही खूबियत है, आप जो बोले वो तुरंत पर करते जाइए करिए। तो इसमें बोला है कि ए का तीस प्रतिशत, तो आप शॉर्टकट करा करिए। देखिए पहले लिखिए ए, ए का तीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत को मैं तीन बटे दस भी लिख सकता हूँ, मतलब तीस बटे सौ लिखते तो जीरो जीरो कट जाएगा, सौ जल्दी करा करिए। प्लस बी के चालीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत को मैं लिख सकता हूँ चार बटे दस। ए का तीस प्रतिशत बी के चालीस परसेंट में जोड़ दिया जाए तो ठीक जोड़ दिया जाए तो वह कह रहा है कि वह बी का अस्सी प्रतिशत हो जाता है। लाइन समझ गया ना आप, ये आप, ये आपकी लाइन है पूरी क्वेश्चन की। तो बोला है कि बी ए का कितना प्रतिशत है, तो आप इसको सॉल्व कर लीजिए। हर जब बराबर होते हैं तो आप ऊपर का वो हो जाता है, तो क्या ऊपर बचेगा थ्री ए प्लस का फोर बी, नीचे बचेगा आपका टेन, ये बचेगा ऊपर एट बी, मल्टीप्लाई आपको कराने आता है, ये जे से दस कट जाएगा। ऊपर देखिए ये बचा है आपका थ्री ए बराबर फोर बी प्लस का है, उधर चला जाएगा आपका माइनस का हो जाएगा, ये तो पता होगा ना आपको, उधर जाएगा माइनस का तो चार में से आठ चलेगा, कितना बचेगा फोर बी। मैंने कल आपको बताया था बराबर में जो जिसके पास होता है उसका मान नहीं होता है, तो ठीक है ए का मान कितना आ गया आपको, इधर से कर लीजिए, ए का मान कितना आ गया आपको चार और बी का मान कितना आ गया आपको थ्री। ये मैंने आपको कल के वीडियो में समझाया था कैसे इसका मान निकाला जाएगा, और ये नहीं तो आप इतना याद करिए जो जिसके पास होता है उसका मान नहीं होता है। तो ठीक है, इसमें बोला है कि बी ए का कितना प्रतिशत है, तो मैंने फिर बताया था अगर आपको लाइन समझ में ना आया करे तो आप सबसे बेसिक मेथड होता है। बोला है कि बी, बी मतलब कितना होता है तीन, मेरे हिसाब से तीन है ना, बी ए का कितना प्रतिशत है, तो बी बराबर ए का, ए का मतलब का का मतलब मल्टीप्लाई होता है ना, पर कितना प्रतिशत है, मैंने बताया कि भाई एक्स प्रतिशत है, तो ठीक प्रतिशत हटाएंगे तो सौ का मल्टीप्लाई करेंगे, ये चार से काटी आएगा पच्चीस, पच्चीस इधर मल्टीप्लाई होगा तो एक्स का मान कितना आ गया पच्चीस नहीं है पचहत्तर, पचहत्तर प्रतिशत आपका राइट आंसर होगा। ये देखिए ऑप्शन नंबर डी, समझ गए ना, टायर वन दो हज़ार ग्यारह में आया वो क्वेश्चन है।
फिर एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, दस हज़ार सीटों वाले एक स्टेडियम में सौ सीटें छोड़कर सभी सीटें बिक गईं, उनमें बीस प्रतिशत सीटें जो हैं वो आधी कीमत पर बिके और शेष सभी बीस प्रतिशत सीटें आधी कीमत पर बिकी और शेष सभी बीस रुपए की पूरी कीमत पर बिक गईं। तो देखिए आपको समझना पड़ेगा कि जब बीस रुपए की पूरी मतलब एक सीट है तो आधी सीट कित, आधी कीमत कितनी होगी, दस रुपए होगी। आपको ये चीज़ समझना पड़ेगा। ठीक, देखिए दस हज़ार सीटें हैं तो ठीक है, जब दस हज़ार सीटें में अगर आपकी सौ सीटें नहीं बिकेंगी तो कितनी बचेंगी। देखिए दस हज़ार सीटों में अगर आपकी सौ सीटें नहीं बिकेंगी तो कितनी सीटें बचेंगी आपकी, निन्यानबे सौ सीटें बिक गई। ठीक, उसमें बोला है कि उसमें उनमें बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत आप इसका निकाल लीजिए, बीस बटे सौ काट लीजिए, दो जीरो दो जीरो कट गया, जीरो नौ दिन अट्ठारह के आठ बचा एक, नौ दिन अट्ठारह एक उन्नीस, उन्नीस सौ जो अस्सी सीटें हैं वो बोला है कि आधी कीमत पर बिक गई। अगर आपकी उन्नीस सीटें हैं, प्रत्येक सीट आपकी दस रुपए की बिक गई, टोटल इनकम कितनी हो गई आपकी, जोड़ गुणा कर लीजिए, उन्नीस हज़ार आठ सौ आपकी यहाँ से इनकम हो गई। टोटल एक सीट की कीमत फुल बीस रुपए है, लेकिन आधी बोला है तो आपको दस मान समझना पड़ेगा कि ये दस होगा, ये दिया नहीं आपको समझना पड़ेगा। ठीक, जब आपकी ये देखिए निन्यानबे सौ सीटें थी, जब आपकी उन्नीस सौ अस्सी बिक चुकी हैं तो कितने बचेंगे आपको, घटा लीजिए, ज़ीरो दो बचेगा, ये नौ ये सात, तो ठीक है इतनी सीटें बच गई। ये फुल दाम पर बिक गई, मतलब ये एक सीट बीस रुपए की है तो टोटल बीस का मल्टीप्लाई कराइए तो गुणा करा लीजिए, ज़ीरो ज़ीरो दो दूनी चार, नौ दूनी अट्ठारह का आठ, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, इससे हो गई इतनी कमाई और इससे हो गई इतनी कमाई, तो बस आप दोनों को जोड़ लीजिए। तो दोनों को जब आप जोड़ेंगे तो मैं जोड़ लीजिए डायरेक्ट आप ज़ीरो ज़ीरो टू, ये बचेगा आठ नौ सत्रह एक अट्ठारह के आठ, ये हो गया बचा सत्रह, ये आ गया आपका सत्रह एक लाख अठहत्तर हज़ार दो सौ। ये देखिए आपका ऑप्शन नंबर बी, समझ गए ना। अच्छा क्वेश्चन था ये भी, आप समझ सकते थे, जो बोले वो तुरंत करते जाइए। फिर एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, एक संख्या में साढ़े बाईस प्रतिशत की वृद्धि हो जाए तो देखिए अगर आपको साढ़े बाईस प्रतिशत नहीं निकालना आता है तो मैंने सिखाया था भिन्न को पहले आप नॉर्मल भिन्न में चेंज करिए। देखिए साढ़े बाईस है तो आप कैसे लिखोगे, बाईस दूना चौवालीस एक पैंतालीस, इतना तो पता है आपको, तो आप इसको लिख सकते हैं पैंतालीस बटे दो। परसेंटेज हटाने के लिए आप नीचे सौ का मल्टीप्लाई कराते हैं, ठीक, पाँच से काटिए पाँच नौ पैंतालीस, पाँच से काटिए बीस, नौ बटे चालीस आया आपका।
ये आपकी रियल भिन्न आ गई नौ बटे चालीस। इसमें बोला है कि वृद्धि करने पर, ये मैंने बोला था टोटल होता है, ये ऊपर होता है वृद्धि या कमी, तो इसमें वृद्धि बोला है तो ठीक है, जब इसमें वृद्धि कर दोगे चालीस में नौ की कितना आएगा, उनचास आएगा ना, चालीस में नौ जोड़ोगे तो उसने बोला वृद्धि करने पर वह अट्ठानबे बन जाती है। मैंने कहा नहीं भैया उनचास बनती है, कोई बात नहीं, आप उसको बराबर कर लीजिए अट्ठानबे, एक की वैल्यू निकालने के लिए आप उनचास का भाग दोगे, एक की वैल्यू आपकी आ गई दो। तो उसने बोला संख्या कितनी थी, देखिए भैया वह संख्या पहले तो चालीस थी, लेकिन एक की वैल्यू दो आई, मतलब वह हमेशा हर चीज़ वो दोगुना दोगुना है, तो वह चालीस ना होके दो दुगुना होगी इसकी, तो वह अस्सी आंसर हो जाएगा। ये आपका अस्सी देखिए राइट आंसर हो गया। ये सबसे बेस्ट तरीका है, इससे इजी अगर कोई आपको मेथड हो तो मुझे बता दीजिएगा, मैं दावा करता हूँ इससे इजी कोई भी नहीं होगा। आप बुक में भी देख लीजिएगा, इससे इजी कुछ भी नहीं होगा, वो उसमें एक्स एक्स मान के कुछ भी कर सकते हैं। फिर एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, सेफ बी में जितनी पुस्तकें हैं सेफ ए में उसकी चार बटे पाँच हैं, मतलब कि बी की चार बटे पाँच सेफ ए में है। ये लैंग्वेज आपको समझना पड़ेगा, बी की चार बटे पाँच ए में है, वो इसके बराबर हैं, क्योंकि ए में उसकी चार बटे पाँच है। हाँ तो ठीक है, आपको देखिए ये कितना आ जाएगा आपका, आप ये मल्टीप्लाई कराएंगे जब आप इसको तो कितना आएगा, फोर बी बराबर फाइव ए। देखिए वही वाला फिर आ गया, जो जिसके पास होता है उसका मान नहीं होता है, मतलब बी का मान कितना आ गया पाँच, ए का मान कितना आ गया चार। ये देखिए अनुपात में है तो आप अनुपात में कुछ भी मान सकते हैं। मैंने मान लिया ये पाँच सौ है, ये मान लिया चार सौ है, जितने जीरो उसमें बढ़ाए उसमें इतना बढ़ा दिया, इससे आपका सवाल इजी पड़ जाएगा। पर उससे भी ज़्यादा लेकिन पॉइंट में आता कोई फ़ायदा नहीं। तो ठीक है, बी का मान है पाँच सौ, उसमें बोला है कि बी में ए सॉरी उसने बोला है कि ए की पच्चीस प्रतिशत पुस्तकें बी में डाल दी जाएं। तो ठीक है, देखिए जो ए की जो पुस्तक है, ए की पुस्तक कितनी थी, चार सौ थी ना, इसकी पच्चीस प्रतिशत पुस्तकें जो हैं, पच्चीस प्रतिशत कितनी होती है, पच्चीस सौ को सौ, सौ पुस्तकें हैं उस भाई साहब वो बी में आप डाल दो। तो बी में थी कितनी, पाँच सौ थी ना, अगर आप इसमें सौ डाल दोगे तो ये छः सौ आ गई कि नहीं आ गई, ठीक छः सौ आ गई। फिर एक चीज़ फिर बोल दिया है उल्टा फेर करके सवाल जो बोले करते जाइए, उसमें बोला है कि और फिर बी से पच्चीस प्रतिशत पुस्तकें ए में डाल दी जाएँ। तो बी में भाई साहब अब तो छः सौ हो गए ना, फिर आप इसका एक पच्चीस परसेंट निकाल लीजिए, पच्चीस बटे सौ गुणा कराइए, पच्चीस छक्के होता है डेढ़ सौ, मतलब कि डेढ़ सौ पुस्तकें आप ए में फिर डाल दीजिए। तो जब आप चार सौ में सौ हटा ही दिए थे, बची कितनी, तीन सौ पुस्तकें। आप जब डेढ़ सौ इसमें और डाल दोगे, डेढ़ सौ जोड़ लीजिए, कितना बचेगा, जीरो पाँच चार, अब आपकी हो गई चार सौ पचास। तो अब बोला है कि ए में कुल संख्या का प्रतिशत बताइए। तो देखिए आपको उसी वाली तरह फिर सवाल आ गया है जो मैंने अभी आपको बताया था पिछले वीडियो, मतलब पिछले, कि टोटल नीचे आता है। तो देखिए ए, ए पुस्तक कितनी बची हैं, चार सौ पचास हैं ए में। टोटल कितनी थी, देखिए चार पाँच चार नौ, नौ सौ आपकी टोटल थी। परसेंटेज लगाने के लिए हंड्रेड का गुणा करें, जीरो जीरो का नौ बना पैंतालीस, फिफ्टी परसेंट एक पुस्तकें हैं एक ही। तो देखिए फिफ्टी परसेंट आपका राइट आंसर हो गया बी वाला। देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन था, आप कर सकते थे। ये देखिए आपका मुझे बेस्ट क्वेश्चन लगा, एस एस सी दो हज़ार टू, टेन प्लस टू दो हज़ार ग्यारह में आया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको चाहे तो नोट कर सकते हैं। देखिए इसमें बोला है एक व्यक्ति ने ब्रांड ए की चार कमीज़ें और ब्रांड बी की कुछ कमीज़ों का ऑर्डर किया। तो देखिए मैं इसको बता दूं, आराम से समझिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। देखिए ए है, ये बी है, ठीक है ना। इसमें बोला है कि ब्रांड ए की चार कमीज़ें थी, तो ठीक है ये चार कमीज़ें थी, और ब्रांड बी की हमको कमीज़ें पता नहीं, तो मैंने मान लिया एक्स थी, ठीक है। इसमें बोला है कि ब्रांड ए की एक कमीज़ का मूल ब्रांड बी की एक कमीज़ के मूल का दोगुना थी। तो अगर रेशियो में तो करना, अगर ये एक रुपए की थी तो ये दो रुपए की हो जाएगी, इतना आपको समझना पड़ेगा, ठीक। तो ठीक है, आपको पता है ये आपकी संख्या दी है, नंबर दिए हैं, ये आपके क्या दिए हैं, प्राइस। जब आप प्राइस को नंबर में मल्टीप्लाई कराते हैं तो आपका पैसा आता है, तो ठीक मल्टीप्लाई कराइए, चार दूनी आठ प्लस एक्स, आपके इतने रुपए इसमें खर्च होंगे, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट बोला है कि थोड़ी गड़बड़ी हो जाती है, माल आने पर पता चला है कि दोनों ब्रांड की संख्या आपस में बदल गई है, मतलब फिर ए बी, जो आपकी ब्रांड की संख्या थी चार, वो बी में चली गई है चार, और ए में क्या आ गया है, एक्स आ गया है, क्योंकि हमें संख्या पता नहीं थी, ब्रांड बदल गया संख्या, तो ठीक। अब बोला है कि और मूल आपका वही था, ये दो रुपए की थी, एक रुपए की थी, इसमें आपका बिल कितना बनेगा, टू एक्स प्लस का फोर, ठीक है, इतना बढ़ गया ना। अब बोला है कि इसमें क्या बोल दिया है, इससे बिल चालीस प्रतिशत बढ़ जाता है, इससे बिल चालीस प्रतिशत बढ़ जाता है। तो देखिए भैया पहले बिल था आपका एट प्लस एक्स, अब बिल कितना हो गया टू एक्स प्लस एक्स। तो इसमें बोला है कि चालीस प्रतिशत बढ़ जाता है, तो ठीक है, आप इसको लिख दीजिए। कैसे करेंगे आप इसको? पहले बिल कितना था? एट प्लस एक्स का चालीस प्रतिशत जब बढ़ेगा तो आपको पता है ये एक सौ चालीस बटे सौ हो जाएगा, तभी तो बढ़ता है ना। अब बिल कितना हो गया आपका? ये देखिए टू एक्स प्लस फोर, ये आपको समझना पड़ेगा, ये अच्छा क्वेश्चन था। तो आप इसको काट लीजिए, ये सात बार, ये पाँच बार, मैं शॉर्ट डायरेक्ट कर रहा हूँ, पेज छोटा है तो समझ में नहीं आया। आप सात को मल्टीप्लाई कराइए इसमें अंदर, तो आठ सत्ते छप्पन प्लस का सेवन एक्स बराबर ये पाँच तिरिया गुणा उसमें हो जाएगा, पाँच दूनी दस एक्स प्लस का पाँच चौको बीस, ठीक है ना। ये सात एक्स प्लस का है, उधर चला जाएगा माइनस, ये कितना बचेगा आपका थ्री एक्स, ये बीस आपका प्लस में उधर चला जाएगा माइनस, तो तीन एक्स बराबर कितना हो जाएगा आपका छत्तीस। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी बारह, एक्स की वैल्यू बारह आ गई। अब ये देखिए आप यहाँ पे क्या मान होगा बारह, मैं कलर चेंज करता हूँ इससे आपको समझ जाए। ये आपकी संख्या कितनी हो गई बारह, बारह हो गए ना। तो उसमें क्या बोला है कि मूल ऑर्डर में मतलब पहले ब्रांड ए की कमीजों की ब्रांड बी के कमीजों के अनुपात ज्ञात कीजिए। तो ठीक है, पहले आपकी चार बारह थी, चार अनुपात बारह ये आ गया ना, तो काट लीजिए, चार एकम चार तीन बारह, एक अनुपात तीन। ये देखिए राइट आंसर बी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको नोट कर लीजिएगा। ओके सो थैंक्स. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैं आपको बता दूं, कल, कल नहीं मंडे से आपको math, reasoning, GK, GS, current और आपको एयरफोर्स की तैयारी करनी है, तो मैं उसके लिए भी आपके सर आ गए हैं। तो आपके मंडे से सारी क्लासेस आपको मिलने लगेंगी। तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मेरा और उनका मोटिवेशन मिले, वो आपको बेस्ट से बेस्ट पढ़ा पाएँ। मैं गारंटी लेता हूँ आपके सारे एग्ज़ाम क्लियर होंगे, चाहे वो एयरफोर्स का एक्स वाई ग्रुप हो, नेवी हो, एस एस आर हो और या तो आपका रेलवे एन टी पी सी हो। मोस्ट इम्पॉर्टेंट सारे टॉपिक पढ़ाए जाएंगे आपको। तो ओके, तो थैंक्स, अगले वीडियो में मिलते हैं।